गौतम बुद्ध के समय से ही खेती और जीवन के रहस्यों को समझने के लिए अनेक कहानियों का उपयोग किया गया है। एक ऐसी कहानी है जो अमृत खेती का रहस्य बताती है और यह आज के दौर के लिए भी अत्यंत अत्यंत प्रासंगिक है। अमृत खेती का रहस्य। बहुत समय पहले की बात है, एक गांव था जहां लोग खेती से अपना जीवन यापन करते थे, परंतु हर साल उनकी फसलें खराब हो जाती थीं और गांव के लोग भूख से परेशान रहते थे। गांव के प्रधान ने सोचा कि कुछ तो गलत हो रहा है, इसलिए उन्होंने गांव के सबसे बुद्धिमान व्यक्ति से मदद मांगी। वह व्यक्ति कोई और नहीं बल्कि गौतम बुद्ध थे, जो उस समय वहां से गुजर रहे थे। गौतम बुद्ध के गांव के लोगों को गौतम बुद्ध ने गांव के लोगों को इकट्ठा किया और उनसे पूछा, तुम लोग अपनी फसल को किस भावना से उगाते हो? गांव वालों ने उत्तर दिया, हम इसे काम के रूप में करते हैं ताकि हमें भोजन मिल सके और हमारा जीवन चल सके। बुद्ध ने मुस्कुराते हुए कहा, यही तुम्हारी सबसे बड़ी भूल है। खेती केवल भोजन प्राप्त करने का साधन नहीं है, इसे एक सेवा के रूप में देखो या एक पवित्र कार्य के रूप में। गौतम बुद्ध ने गांव वालों को अमृत खेती का रहस्य समझाया। उन्होंने कहा, जब तुम बीज बोते हो तो उसे प्रेम और करुणा के साथ बो। जब तुम फसल की देखभाल करते हो तो उसे मन की शांति और समर्पण के साथ करो। भूमि को अपनी माँ समझो और जो कुछ भी तुम उसमें डालते हो वह तुम्हारे भीतर की भावना को प्रतिबिंबित करेगा। अगर तुम अगर तुमने उसे प्रेम दिया तो वह तुम्हें अमृत रूपी फल जरूर देगी। गांव वालों ने बुद्ध की बातों को मन से समझा और अगले सीजन में वे अमृत खेती की तरह फसल उगाने लगे। उन्होंने प्रेम, करुणा और समर्पण के साथ बीज बोए। जब फसलें उगने लगीं तो वे पहले से कहीं अधिक हरी भरी और स्वादिष्ट थीं। गांव में कभी भी भोजन की कमी नहीं रही और सभी लोग सुखी और समृद्ध हो गए। आज के दौर में संदेश, आज के युग में यह कहानी उतनी प्रासंगिक है चाहे वह खेती हो या कोई अन्य कार्य। जब हम उसे प्रेम, करुणा और समर्पण के साथ करते हैं तो परिणाम भी उसी प्रकार उत्कृष्ट होते हैं। काम को केवल एक आवश्यकता के रूप में ना करें, बल्कि उसे एक सेवा और साधना के रूप में देखो। यही अमृत खेती है। अमृत खेती का यही एक रहस्य है जो न केवल भूमि को उपजाऊ बनाता है, बल्कि हमारे जीवन को भी सुख और समृद्धि से भर देता है। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि जिस भावना के साथ हम काम करते हैं वह हमारे जीवन के हर पहलू को प्रभावित करती है। जब हम अपने कार्य में प्रेम और समर्पण का बीज बोते हैं तो हमें जीवन में अमृत रूपी फल मिलते हैं।